सारा प्रणाम, मैं हूं आनंद विजय सिंह। ज्योतिष विज्ञान के इस विशेष कार्यक्रम समय शास्त्र में आप सभी का स्वागत है। आप जानते हैं कि ज्योतिष विज्ञान हमारे जीवन के लिए कितना शुभकारी है। कभी-कभी मनुष्य के जीवन में ऐसी बाधाएं आती हैं जिनसे पार पाने के लिए वो लगातार संघर्ष करता रहता है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि इन्हीं समस्याओं का विज्ञान है वैदिक ज्योतिष विज्ञान, जिसकी मदद से आप कठिन से कठिन बाधाओं को पार कर सकते हैं या उस बाधा से पार पा सकते हैं। क्या यह संभव है? और अगर हां तो फिर कैसे? यही आपको बताने के लिए आज हमारे साथ हैं विख्यात वैदिक ज्योतिष विज्ञान विशेषज्ञ आचार्य मनोज नैयर जी। बहुत बहुत स्वागत है मनोज जी आपका।
धन्यवाद आपका। आज हम राशिफल पंचांग के साथ साथ जानेंगे Maha Bhagya Raj Yog के बारे में। कैसे Maha Bhagya Raj Yog एक महिला और एक पुरुष की कुंडली में अलग-अलग फल देता है, आज हम ये जानेंगे।
तो आज आपको बताया जाएगा कि आपके जीवन में कई सारी चुनौतियां आती हैं और उन चुनौतियों को कैसे पार पा सकते हैं, और साथ ही आ, राशि आज का क्या कहती हैं राशियां, ये भी बताएंगे आचार्य जी। तो आइए शुरू करते हैं आज का समय शास्त्र। तो आज का दिन कैसा होगा, आज का पंचांग क्या कहता है, चलिए समय शास्त्र की शुरुआत हम इसी से करते हैं आचार्य मनोज नैयर जी से। जी, आज का दिन कैसा होगा, आज का क्या कहता है पंचांग मनोज जी?
आज 27 December 2021 दिन सोमवार, सूर्य उदय हो चुके हैं सुबह सात बजकर बारह मिनट पर और सूर्यास्त होंगे शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट पर। सूर्य राशि आज की रहेगी धनु और कन्या चंद्र राशि आज की रहेगी कन्या। विक्रम संवत 2078 रहेंगे। पक्ष कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि रहेगी शाम सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर। उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। नक्षत्र आज के हस्त रहेंगे। योग सौभाग्य रहेंगे आठ बजकर चौवन मिनट तक, फिर शोभन हो जाएंगे। करण बालव रहेंगे सात बजकर तिरपन मिनट तक, फिर कौलव होंगे। राहु काल सुबह साढ़े आठ बजे से सुबह नौ बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेंगे और राहु काल में सभी शुभ कार्य पूरी तरह से वर्जित रहेंगे।
तो आपने जाना कि आज का दिन कैसा रहेगा, आज का पंचांग क्या कहता है, और समय शास्त्र में अब वक्त है आपके राशियों के बारे में जानने का।
तो आचार्य मनोज नैयर जी से आइए जानते हैं कि आज की राशि क्या कहती है। पहले चार राशियों को हम ले लेते हैं, मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा होगा।
मेष राशि, आज आपको धन लाभ हो रहा है, आज आपको कोई नई चीज की प्राप्ति भी हो रही है। दिन आज आपका बहुत ही उत्तम है। आज केले का दान करना आपके लिए बहुत शुभ है। भाग्यशाली दिशा है आपकी दक्षिण, भाग्यशाली संख्या है आठ, भाग्यशाली रंग आपका सिल्वर है और भाग्य का मीटर आज आपको पिचासी प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। वृषभ राशि, लगन में राहु आज आपको मानसिक चिंता दे रहे हैं। कोई आपका अपना शत्रु का काम कर रहा है। परेशानी से बचने के लिए आज बहुत संयम रखना आवश्यक है। आज आटा दान करना आपके लिए बहुत शुभ है। भाग्यशाली दिशा है पूर्व, भाग्यशाली संख्या है चार, भाग्यशाली रंग आपका बैंगनी है और भाग्य का मीटर आज आपको केवल पचपन प्रतिशत सहयोग कर रहा है। मिथुन राशि, आज व्यापारिक और सामाजिक प्रतिष्ठा दोनों ही आपकी बढ़ रही है। धन का लाभ होना आज तय है। दिन बहुत ही उत्तम रहेगा। गणेश जी की आज आराधना करना बहुत शुभ रहेगा। भाग्यशाली दिशा रहेगी पश्चिम, भाग्यशाली संख्या रहेगी आठ, भाग्यशाली रंग आपका ऑरेंज रहेगा और भाग्य का मीटर आज आपको नब्बे प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। कर्क राशि, जो लोग पिछले कुछ दिनों से नौकरी की तलाश कर रहे थे, आज अवश्य ही आपकी तलाश खत्म होने जा रही है। यदि आप नौकरी में हैं तो आज आपको प्रमोशन भी मिल सकता है। आज का दिन बहुत उत्तम है। आज माता पिता का आशीर्वाद लेना विशेष शुभकारी है। भाग्यशाली दिशा है पूर्व, भाग्यशाली संख्या है चार, भाग्यशाली रंग आपका हरा है और भाग्य का मीटर आज आपको पिचासी प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है।
तो मेष, वृष, मिथुन और कर्क राशि के जातकों का दिन आज कैसा रहेगा और आपको अगर आज का दिन अच्छा करना है, सफलता लानी है, जीवन में और बेहतर करना है, तो आचार्य जी ने जो उपाय बताए हैं उसे ज़रूर आप अपनाइए। और बाकी जो राशियां हैं, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, इसके बारे में भी हम बताएंगे। लेकिन उससे पहले अब वक्त आ चुका है सवालों को लेने का। कई सवाल आए हैं, कई लोग जानना चाहते हैं कि भविष्य उनका कैसा होगा। कुछ आ, सवाल ले लेते हैं। आ, एक है रोहित कुमार, आ, उनका नाम है रोहित कुमार, जन्म तिथि है तेरह मार्च उन्नीस सौ छियानवे,
समय।
समय है जन्म का समय रात के दस बजे। इन्होंने जन्म स्थान तो नहीं लिखा है, लेकिन हम एक बार आपको बता दें कि जब भी आप मेल करें तो ज़रूर अपने जन्म स्थान का भी विवरण ज़रूर दें, उससे आपका सटीक उत्तर आपको मिल पाएगा। इनका सवाल है आचार्य जी की नौकरी से जुड़ा हुआ, कब लगेगी नौकरी?
इनकी कुंडली जो है तुला राशि की और धनु राशि की और तुला लगन की है और जहाँ तक नौकरी का सवाल है तो उसको हम दशम भाव से देखते हैं और दशम भाव में कर्क राशि उदित हो रही है और उसके स्वामी अपने से छठे भाव में चले गए हैं। हालांकि मित्र बृहस्पति के साथ गए हैं, लेकिन छठे भाव में जाना कोई शुभकारी बहुत नहीं रहता कुंडली के लिए, क्योंकि छठा भाव हमारा रोग, शत्रु और रुकावटों का भाव है। तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा योग इनका स्लो हो गया इस वजह से, और उनकी जो दशा चल रही है वो भी सूर्य में शुक्र की चल रही है। तो शत्रु सूर्य के साथ शुक्र की दशा लग्नेश की है, तो मुझे लगता है कि अभी इनको थोड़ा सा समय वेट करना पड़ेगा। इनको 23 मार्च 2022, 23 मार्च 2022 के बाद इनका नौकरी का योग ठीक बन जाएगा और इनको एक फायर ओपल धारण करना चाहिए सवा ग्यारह रत्ती का, और सोमवार के दिन भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। मुझे लगता है इनका आने वाला कैरियर बहुत अच्छा बनेगा और नौकरी इनको प्राप्त हो जाएगी जल्दी।
बिल्कुल, तो आज सोमवार का दिन भी है, आज ही से शुरू कीजिए भगवान शिव का की आराधना करना और 23 मार्च 2022 के बाद से आपके लिए अच्छा दिन निकलेगा।
आज ही से शुरू।
आ, आ, एक और सवाल है, लेकिन उससे पहले ज़रा हम आपको बता दें कि आपके टेलीविज़न स्क्रीन पर आ, आप देख भी सकते हैं सहारा समय शास्त्र एट जी मेल डॉट कॉम और इस पर आप अपना ईमेल कर सकते हैं, अपने सवाल लिख सकते हैं, बता सक पूछ सकते हैं। आचार्य जी आपको बताएंगे, आपके सवालों का जवाब देंगे। एक और हमारे साथ जुड़ी हैं, उन्होंने अपना सवाल भेजा है, इशिका शर्मा उनका नाम है।
जी।
जन्म तिथि है आचार्य जी 31 जुलाई 2003 और जन्म का समय है सुबह छः बजकर पैंतीस मिनट का।
जी।
जन्म स्थान है गंज बसोडा। और दो सवाल है इनका, दो बातें जानना चाहती हैं। एक तो नौकरी से जुड़ी हुआ जुड़ा हुआ है कि सरकारी नौकरी की इनकी चाहत है, कब लगेगी, वो नौकरी कैसी होगी, और साथ ही शादी कब होगी।
जी। इनकी इनकी जो कुंडली है वो कर्क लगन की और सिंह राशि की कुंडली है। और सबसे पहले इन्होंने नौकरी का प्रश्न किया है, तो नौकरी के प्रश्न हम दशम भाव से लेते हैं।
हम्म।
दशम भाव में मेष राशि उदित होती है और मेष राशि के स्वामी जो है मंगल बनते हैं और मंगल इनके अष्टम भाव में चले गए हैं। अष्टम भाव जो मृत्यु भाव माना जाता है, जहाँ पे सारी चीज़ें जाके विपरीत फल लगभग देना शुरू कर देती है और शत्रु की राशि शनि में गए हैं मंगल, तो ये कुछ खराब योग बन गया और त्रिकोण में शनि मंगल का योग है। तो मुझे लगता है कि नौकरी की स्थिति इनकी थोड़ी सी डावाडोल सी स्थिति है, लेकिन कोई घबराने की बात नहीं है। 11 अप्रैल 2022 के बाद इनका समय ठीक आ रहा है और इनको नौकरी मिलेगी। मुझे लगता है आईटी फील्ड के अंदर अगर ये जाएं, क्योंकि आईटी का फील्ड इनको बहुत सूट करेगा, क्योंकि मंगल की राशि है तो कंप्यूटर जगत के मालिक हैं मंगल, तो उसके अंदर जाएं। और दूसरा प्रश्न क्या है?
दूसरा है शादी से जुड़ा हुआ कि कब तक होगी शादी।
शादी की इनके जो भाव सप्तम भाव में शनि की राशि उदित होती है और शनि बारहवें भाव में चले गए हैं, तो जो भी इनको शादी या विवाह करना है थोड़ा अपने घर से दूर जाके उस रिश्ते को देखें तो मुझे लगता है वो ज़्यादा अच्छा इनको सूट करेगा। और जहाँ तक शादी का इनका प्रश्न है तो उसके लिए अभी इनको एक साल का वेट करना चाहिए, नवंबर 2022 तक वेट करना चाहिए। उसके बाद शादी के योग इनके प्रबल बन रहे हैं। और इनको एक मोती रतन धारण करना चाहिए, सवा पाँच रत्ती का सबसे छोटी उंगली के अंदर। और शादी के लिए इनको शनिवार के दिन शनि मंदिर जाके शनिदेव के आगे काले तिल डाल के सरसों के तेल में दिया जलाएं तो मुझे लगता है इनके दोनों काम, नौकरी वाला भी और विवाह वाला, दोनों ही संपन्न हो जाएंगे। और वैसे कुंडली इनकी ठीक है।
तो इशिका जी, आईटी फील्ड आपके लिए बेहतर होगा, थोड़ा समय ज़रूर लगेगा शादी के लिए भी और नौकरी के लिए भी। जो उपाय बताया जा रहा है आचार्य जी के द्वारा उसको अपनाइए, ज़रूर आपको अपनी ज़िंदगी में सफलता मिलेगी। और आइए जरा अब आगे की राशियों के बारे में जान लेते हैं। सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा?
जी, सिंह राशि, आज सेहत आपका बिल्कुल भी सहयोग नहीं कर रही है। आज आपको किसी इन्फेक्शन होने का डर बना हुआ है। हो सके तो आज कोई भी कार्य ना करें, आज अपने घर में ही रहें, दिन को गुजार दें और ओम नमः शिवाय का जाप आज दिन भर करते रहें। भाग्यशाली दिशा आपकी दक्षिण है, भाग्यशाली संख्या है पाँच, भाग्यशाली रंग आपका सफेद है और भाग्य का मीटर आज आपको केवल पचास प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। कन्या राशि वाले जो लोग बेरोजगार हैं आज उनके लिए बहुत ही विशेष शुभ दिन है। आज आपको मन चाही नौकरी प्राप्त हो सकती है। आज किसी किन्नर को हरा कपड़ा दान करना आपके लिए विशेष शुभकारी रहेगा। भाग्यशाली दिशा आपकी पूर्व रहेगी, भाग्यशाली संख्या रहेगी चार, भाग्यशाली रंग आपका लाल रहेगा और भाग्य का मीटर आज आपको अस्सी प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। तुला राशि वाले जो लोग शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हैं आज उन्हें विशेष लाभ होने जा रहा है। यदि आप शिक्षा संबंधित चीजों का व्यापार करते हैं तो आज आपका सर्वोत्तम धन लाभ का योग बना हुआ है। आज भगवान कृष्ण की आराधना करना आपके लिए विशेष शुभ है। भाग्यशाली दिशा आपकी पूर्वोत्तर है, भाग्यशाली संख्या है एक, भाग्यशाली रंग आपका नीला है। भाग्य का मीटर आज आपको पिचासी प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। वृश्चिक राशि, आज आपका दिन बहुत ही शुभ है। पारिवारिक समस्या जो पिछले कुछ दिनों से आपको घेरे हुए थी आज वो समाप्त होने जा रही है। आज कोई मांगलिक कार्य, सफल योजना भी आपके घर में बन रही है। दिन आपका बेहद शुभ है। आज हनुमान जी के दर्शन करना आपके लिए लाभकारी रहेगा। भाग्यशाली दिशा उत्तर है, भाग्यशाली संख्या है आठ, भाग्यशाली रंग आपका मैरून रहेगा और भाग्य का मीटर आज आपको नब्बे प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है।
हम्म, तो ये सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा और बेहतर करने के लिए क्या उपाय आपको करने चाहिए, आचार्य मनोज नैयर जी ने बताया। जरूर उन्हें अपनाइए और सफलता आपको जरूर मिलेगी। धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा होगा ये भी हम आपको आगे बताएंगे। लेकिन एक वो, आ, समय शास्त्र की बात हम कर रहे हैं तो इसमें एक योग का बड़ा महत्व होता है और ये योग ऐसा होता है कि व्यक्ति को अगर हम मनुष्य की बात करें, पुरुष या स्त्री को, तो किसी को बहुत ऊपर कर देता है, कभी अगर वो साथ नहीं देता तो वो नुकसान भी कर देता है।
जी जी
और ऐसा ही एक योग है Maha Bhagya Raj Yog. मनोज नैयर जी, ये जरा बताइए कि इस योग के बारे में कि पुरुष या स्त्री में अगर ये है योग तो जिंदगी में उसे ऊंचाइयां या क्या परेशानियां क्या हो सकती हैं।
जी। तो मैं इस योग की विवेचना पहले करता हूँ। Maha Bhagya Raj Yog पुरुष जातक की कुंडली में Maha Bhagya Raj Yog यदि होता है तो अगर जन्म लगन से सूर्य, चंद्रमा या लगन विषम राशि, विषम राशि जो होती है मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु, कुंभ, इन राशियों में यदि ये तीनों चले जाएं, यदि लगन चला जाए, सूर्य चला जाए और चंद्रमा चला जाए और पुरुष की कुंडली हो तो Maha Bhagya Yog का निर्माण हो जाता है। और Maha Bhagya Raj Yog विषम राशियों में लगन से सूर्य और चंद्रमा से, सूर्य का प्रभाव क्योंकि दिन में अधिक होता है इसलिए बढ़ जाता है, इसलिए ये दिन में ये योग पुरुष कुंडली में काम करता है। और स्त्री की कुंडली में Maha Bhagya Yog का निर्माण यदि जिस किस कन्या की कुंडली में लगन, सूर्य और चंद्रमा सम राशि यानी वृषभ, कर्क, कन्या, वृश्चिक या मकर, मीन में चला जाए तो Maha Bhagya Yog का निर्माण हो जाता है। यदि किसी जातिका की कुंडली में ये रात्रि में बने तो, पुरुष की कुंडली में ये दिन में बने तब इस योग का निर्माण होता है और महिला की कुंडली में रात्रि में ये बने तब इसका निर्माण होता है। Maha Bhagya Raj Yog का प्रभाव जिस व्यक्ति की जन्म कुंडली में Maha Bhagya Raj Yog होता है उसे देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है, उसका धन बढ़ता रहता है, उसे उच्च पद की प्राप्ति होती है। जातक एक शानदार जीवन जीता है, उसे महंगे आभूषण, कपड़े, वस्त्र, यह भोग, समृद्धि, भौतिक सुख और महंगे वाहनों, आराम को बढ़ाने की में भी मदद करता है। कुंडली में Maha Bhagya Raj Yog बनने से जातक को मान सम्मान, पद, प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। इस योग के बनने के बाद जातक समाज और परिवार में अपना नाम रोशन करता है। कुंडली में Maha Bhagya Raj Yog जातक को जीवन में के हर क्षेत्र में सफलता होता देता है। जिस स्त्री की कुंडली में यह योग बनता है वो चरित्रवान, सभ्य और सुशील होती है। Maha Bhagya Yog वाली जातिका राजकीय कार्यों में काम करने का अवसर उसे मिलता है। ये बहुत देखा गया है कि अगर किसी महिला की कुंडली में Maha Bhagya Raj Yog बनता है तो वो सिविल सर्विसेज में वो महिला बहुत कामयाब होती है, वो कन्या बहुत कामयाब होती है। बहुत से आईएएस, आईपीएस की कुंडलियों में देखा गया है अगर महिला इस पद तक पहुंची है या विदेश में राजदूत या आईएफएस का काम कर रही हैं तो उनकी कुंडली में Maha Bhagya Raj Yog बहुत अधिक पाया जाता है।
तो ये है Maha Bhagya Raj Yog और इसको ये क्या होता है इसके बारे में बताया, और ख़ास करके बता रहे हैं आचार्य जी कि महिलाओं में अगर होता है तो वो अपनी ऊंचाइयों तक जाती हैं, सिविल सर्विसेज, एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट की तरफ ज़्यादा उनका झुकाव होता है।
यस, और अगर पुरुष में होता है तो वो लोग राजनीति और व्यापार में अधिक कामयाब होते हैं, ये देखा गया है।
जी हम्म, ये राज मतलब उस राज से जुड़ा हुआ है, पावर से।
दोनों, दोनों तरह से होता है।
और ये ऐसा योग है जो महिला के कुंडली में अलग तरीके से निर्माण होता है और पुरुष की कुंडली में अलग तरीके से होता है।
हम्म।
अन्य हमने अभी जो पीछे कुछ योगों की बात करी वो दोनों ही समान रहते हैं, महिला की कुंडली हो या पुरुष की कुंडली हो, लेकिन Maha Bhagya Raj Yog अलग-अलग तरह से इसका निर्माण होता है और इसके फल भी अलग-अलग हो जाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। और आइए आखिरी के जो चार राशियां हैं उनके बारे में भी जान लेते हैं। धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा, क्या उन्हें उपाय करने चाहिए?
जी, धनु राशि, यदि आज आप प्रेम में हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही शुभ है। आज आप डेटिंग पर जाने का भी आपका योग है। आज आपको हर कार्य में सफलता मिल रही है। जो लोग अपनी प्रेमिका के आगे विवाह का प्रस्ताव रखना चाहते हैं वो आज रख दें, उनको सफलता अवश्य मिल जाएगी। भाग्यशाली दिशा आपकी उत्तर है, भाग्यशाली संख्या है तीन, भाग्यशाली रंग आपका गोल्डन है और भाग्य का मीटर आज आपको नब्बे प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। मकर राशि, आज आपको बहुत गुस्सा आ रहा है, कुछ अजीब सा चिड़चिड़ापन है आपके मन में। आज आप आज अपने से छोटों पे कुछ अत्याचार आप करने को तैयार हैं। आज स्वभाव को शांत रखिए, नहीं तो आपको पश्चाताप होगा। भाग्यशाली दिशा आपकी दक्षिण है, भाग्यशाली संख्या है सात, भाग्यशाली रंग आपका गहरा नीला है और भाग्य का मीटर आज आपको केवल पचास प्रतिशत सहयोग कर रहा है। कुंभ राशि वाले, आज जीवन साथी आप पर न्यौछावर है, उसे पूरा सम्मान दें जिसका वो हकदार है। आज संतान संबंधी सभी कार्य आप भी आपके पूर्ण हो रहे हैं। आज परिवार में खुशियां ही खुशियां हैं। किसी मेहमान का भी आज आपके घर आने का योग बना हुआ है। आज कोयला दान करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। भाग्यशाली दिशा आपकी दक्षिण है, भाग्यशाली संख्या है एक, भाग्यशाली रंग आपका पीला है और भाग्य का मीटर आज आपको नब्बे प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है। मीन राशि वाले, आज आपको धन लाभ होने का प्रबल योग बना हुआ है। आज रुका हुआ धन भी आपका वापस आ सकता है। प्रयास करें, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। जो लोग खाने पीने का काम करते हैं, फूड आइटम्स का काम कर रहे हैं, आज उनके लिए दिन बहुत शुभ है। आज विशेष दिन है उनके लिए। भाग्यशाली दिशा आपकी उत्तर पूर्व है, भाग्यशाली संख्या है आपकी तीन, भाग्यशाली रंग आपका गोल्डन है और भाग्य का मीटर आज आपको नब्बे प्रतिशत तक सहयोग कर रहा है।
तो ये है धनु, मकर, कुंभ और मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा होगा और क्या उपाय करने उन्हें चाहिए जिससे कि और बेहतर हो, सफलता और मिले। अब जरा कुछ सवाल हम ले लेते हैं। हमारे पास मेल आ रहे हैं, saharasamayshastra at Gmail dot com पर आप कीजिए मेल और अपने बारे में जानकारी ले सकते हैं। अपना नाम लिखिए, अपनी जन्म की तिथि लिखिए, जन्म स्थान लिखिए, जन्म का समय लिखिए और फिर सवाल लिखिए। और अगर ये सारी जानकारियां आप देंगे अपने जन्म से जुड़ी हुई तो फिर आपको उसका सटीक जवाब मिल पाएगा आचार्य जी के द्वारा। एक हमारे साथ हैं, उन्होंने मेल किया है, सवाल पूछा है, संजीत कुमार राय उनका नाम है आचार्य जी।
जी जी।
जन्म तिथि है चार अप्रैल दो हज़ार दो, और जन्म का समय है सुबह पाँच बजकर चालीस मिनट पर। संजीत जी, आपका सवाल तो हम ले रहे हैं, लेकिन आपने अपने जन्म स्थान का जिक्र नहीं किया है। सवाल इनका है वही, सफलता कब मिलेगी ज़िंदगी में, और शादी से भी जुड़ा हुआ सवाल है कि शादी कब हो।
जी, इनकी जो कुंडली है वो मीन लगन की और धनु राशि की है और लगन के अंदर ही बुध विराजमान है मीन राशि में। मीन राशि में जब बुध चले जाते हैं तो बुध नीच के हो जाते हैं, उनके फल खत्म हो जाते हैं।
हम्म।
तो थोड़ा सा इनको वाणी से संबंधित और बुद्धि में थोड़ा सा कमी बुध ऐसी स्थिति में देते हैं, आदमी अपनी बात को एक्सप्रेस नहीं कर पाता। इनका प्रश्न जहां तक कैरियर से संबंधित है,
जी हाँ, सफलता कब मिलेगी ज़िंदगी में। और
इनके दशम भाव में धनु राशि उदित होती है जिसके स्वामी बनते हैं बृहस्पति, और बृहस्पति जो है विराजमान है चतुर्थ भाव में शत्रु बुध की राशि में, लेकिन वो दृष्टि दे रहे हैं दशम भाव, दशम भाव को अपनी। तो ये एक शुभ योग इनको मिल गया है। और जहाँ तक कैरियर का सवाल है तो मुझे लगता है इनको मैनेजमेंट फील्ड में, अकाउंटेंसी में, ऐसी किसी फील्ड में अपना कैरियर बनाना चाहिए, वो इनके लिए शुभ रहेगा। और अगस्त 5 अगस्त 2022 के बाद, क्योंकि अभी शुक्र में केतु की दशा है, केतु एक विच्छेदकारी प्लैनेट है और इसलिए ऐसे टाइम पे कुछ नया कुछ प्रोग्रेस होना बहुत ही मुश्किल होता है। तो मुझे लगता है 5/8/2022 के बाद इनका समय ठीक आ रहा है और इनका काम बनेंगे। और इनको एक पुखराज रतन, सवा सात रत्ती का पुखराज इंडेक्स फिंगर में धारण करना चाहिए, तो मुझे लगता है आने वाला समय इनके लिए बहुत शुभकारी रहेगा।
हम्म, एक और आ, सवाल आया है, निरंजनी है नाम उनका और जन्म स्थान है बुंदेलखंड, जन्मतिथि है चौदह जून उन्नीस सौ संतानवे,
जी, चौदह जून।
चौदह जून उन्नीस सौ संतानवे और जन्म का समय है शाम में छः बजकर अड़तीस मिनट।
जी जी, बुंदेलखंड।
और इनका, जी हाँ, बुंदेलखंड।
जी
और इनका सवाल है, ये प्राइवेट जॉब करते हैं, प्राइवेट कंपनी में नौकरी करते हैं और इनकी चिंता है कि सैलरी बहुत कम है, जॉब अच्छा चाहते हैं, सरकारी जॉब हो तो और बेहतर हो, अकाउंट्स का ये काम करती हैं।
जी, सॉरी, जी, हम्म, जी। इनकी जो कुंडली है वो वृश्चिक लगन की और कन्या राशि की है और इनके जो जॉब से रिलेटेड क्वेश्चन है, दशम भाव में सूर्य की राशि सिंह उदित होती है और सूर्य जो है सप्तम भाव में शत्रु शत्रु शुक्र की राशि में चले गए हैं। इनकी प्रॉब्लम यह है कि इनके गुरु जो अकाउंटेंसी फील्ड के लॉर्ड माने गए हैं, जो हमारी जॉब के लॉर्ड माने गए हैं, वाइट कॉलर जॉब के लॉर्ड माने गए हैं, धन के कारक माने गए हैं गुरु, वो इनके नीच के हैं इनकी कुंडली में। तो इनको भगवान विष्णु की आराधना करनी चाहिए, गुरु के मंत्रों का जाप करना चाहिए, गुरु को अपने ठीक करना चाहिए क्योंकि काफ़ी ख़राब स्थिति में है और अभी जो इनकी दशा चल रही है वो राहु में केतु की चल रही है। राहु और केतु आप सभी जानते हैं कि बहुत ही कठोर और बहुत ही क्रूर ग्रह माने गए हैं, तो उनका समय चल रहा है इनका 7 सितंबर 2022 तक। 7 सितंबर 2022 तक तो इनको किसी प्रकार की कोई ऐसी सफलता मिलने का बहुत अच्छा योग नहीं बन रहा।
जी।
एक माणिक रत्न धारण करें, भगवान विष्णु की पूजा करें और संडे के दिन आदित्य हृदय स्रोत्र का पाठ करें और सूर्य को जल दें। तो मुझे लगता है इन उपायों से इनकी जो करियर में संबंधित जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। और अभी थोड़ा सा समय वेट करें।
थोड़ा सा वेट कीजिए और इन उपायों को कीजिए, ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। आ, टिप्स की बात कर लेते हैं। अगर आज आपका बर्थडे है तो कैसा रहने वाला है आज का दिन आपके लिए, आने वाला साल कैसा होगा, और साथ ही हस्बैंड वाइफ के लिए भी आने वाले पल कैसे होंगे, जिनका मैरिज डे है उनके लिए क्या टिप्स होगी, किस चीज़ को वो ना कहें, ये भी हम आज जानेंगे आचार्य जी से। सबसे पहले जन्मदिन की बात करें, बर्थडे की बात करें थे। जी आचार्य जी, आज अगर जिनका बर्थडे है तो कैसा रहेगा उनका दिन?
जिनका भी आज जन्मदिन है, जिन लोगों का भी आज जन्म, आज वो सफ़ेद चेरी, सफ़ेद चेरी पक्षियों को खिलाएं तो पूरा वर्ष उनको सफलता प्राप्त होगी, उनका जीवन सुखमय और खुशियों से भरा रहेगा।
और अब बात मैरिज एनिवर्सरी जिनका है उनके लिए, तो उनके लिए क्या टिप्स जिनका आज मैरिज एनिवर्सरी है?
जिनकी आज, आज शादी की सालगिरह है वो पति पत्नी दोनों आज मंदिर जाएं और पांच भगवान की मूर्तियों के आगे पांच घी के दीपक जलाएं, पांच मूर्ति के आगे पांच घी के दीपक जलाएं। तो आज के दिन अगर ये उपाय करेंगे तो पूरा वर्ष उनका दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहेगा और उनके जीवन में सुमंगल ही सुमंगल होगा।
तो ये बातें तो हुई कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये भी हम जानेंगे। तो क्या नहीं करना चाहिए आज के दिन?
अवॉइड ऑफ द डे में आज कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है। आज के दिन नारियल बिल्कुल भी ना खाएं। यदि आज के दिन आप नारियल खाएंगे तो आपकी बुद्धि का नाश होने का डर होता है, तो आज के दिन नारियल बिल्कुल नहीं खाना चाहिए।
तो ये कैसा रहेगा आज का दिन और क्या नहीं करना चाहिए, ये ए, कुछ सवाल एक और ले लेते हैं। राजकुमार जी हैं, उनका सवाल आया है, जन्मतिथि है उनकी 15 फरवरी 1972।
और समय है जन्म का सुबह दस बजकर चौदह मिनट,
सुबह दस जी।
जन्म स्थान अमरावती।
जी।
ये पेशे से बिजनेसमैन हैं, बिजनेस करते हैं और इन दिनों इनका व्यवसाय अच्छा नहीं चल रहा है, खर्चे ज़्यादा हैं जिससे चिंता बढ़ गई है।
जी। जी।
होम लोन इन्होंने ले रखा है, कार लोन इन्होंने ले रखा है।
अच्छा।
तो ये जानना चाहते हैं कि जो ये आर्थिक परेशानियां हैं वो कैसे दूर हों।
जी, इनकी जो कुंडली है मेष लगन की और कुंभ राशि की है और लगन के अंदर ही मंगल विराजमान है जो कि रोचक राजयोग का निर्माण की कुंडली में अवश्य हो रहा है और इनका प्रश्न जो है कर्ज से संबंधित है और बिजनेस से संबंधित है।
हम्म।
तो जहां तक बिजनेस की बात करूं तो मैं दशम भाव में शनि की राशि उदित होती है और वहां राहु विराजमान है। तो वहां पर राहु विराजमान होने से और इनकी जो दशा भी चल रही है वो भी शनि और राहु की ही चल रही है। जो कुंडली में जहां परिस्थिति खराब है उन्हीं ग्रहों को इस समय बल भी मिला हुआ है कि उस परिस्थिति को और अधिक वो खराब कर सकते हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि अभी इनको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जो इनका समय निकल के आ रहा है वो 26 सितंबर 2023 तक, अभी तकरीबन दो साल पौने दो साल टाइम इनका स्लो चलेगा।
जी। हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये शनिवार के दिन शनि मंत्र का जाप करें और काले कपड़े का और काली चीज़ों का दान करें और एक मूंगा रतन धारण कर लें, इटालियन मूंगा ट्रायंगल शेप में, इटालियन मूंगा ट्रायंगल शेप में धारण कर लें और शनि के मंत्र का जाप करें और धीरे-धीरे करें जो भी काम करने हैं, बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट ना करें तो इनके जो कर्ज हैं वो भी उतर जाएंगे और उनका व्यापार भी अच्छा चलने लगेगा,
जी। हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा चलेगा और आर्थिक स्थिति में सुधार भी होगा और परेशानियां भी खत्म हो जाएंगी, लेकिन थोड़ा धैर्य रखने की जरूरत है।
सुदृढ़ हो जाएगी। बिल्कुल।
और अब टिप ऑफ द डे, जी आज का दिन क्या टिप्स देंगे?
टिप ऑफ द डे में आज के दिन जो लोग गरीबों को खीर खिलाएंगे तो आज का दिन उनका बहुत ही सफल, बहुत ही सुखद और बहुत ही खुशियों भरा रहेगा। तो आज के दिन गरीबों को खीर खिलाएं।
तो आज के दिन गरीबों को खीर खिलाएं, आज का दिन सुखद होगा और हम भी यही कामना कर रहे हैं कि सुखद हो। जीवन को खुशियां से भरने वाला ज्योतिष विज्ञान ऋषियों की अद्भुत देन है, लेकिन उसका लाभ लेने के लिए जगना भी जरूरी है, लगना भी जरूरी है, तभी आप असंभव को भी संभव कर सकते हैं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आचार्य मनोज नैयर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए।
सभी सारा समय शास्त्र के दर्शकों को मेरा हार्दिक प्रणाम, धन्यवाद और सबको बहुत बहुत आशीर्वाद।
तो समय शास्त्र में आज इतना ही। सहारा प्रणाम।